शनिवार को पुलिस अधिक्षक डॉक्र वीमल कुमार ने प्रेसवारता करते हुए एसपी ने पत्रकारों को बताया कि रजरप्पा रोड मायल चितरपूर तीन से चार घरों में भेंटी लिटर के सहारे घर में घुस कर अग्यात चोरों के द्वारा पीतल का बरतन एवं थाना कांड संख्या एक सो नौ बटे दो हजार चौबिस धारा चार सो संतावन बटे तीन सो असी भादावी की अंतरगत अग्यात चोर के विरुत प्रात्मी की दर्श की गई उसी रात्री को राज किये बुनियादी विद्याले चितरपूर में जल मिनार में लगे सोलर प्रेट की चोरी की सिकायक साथ हुई थी इस संतर्व में रजरप्पा थाना कांड संक्या 111 बटे दो हजार चौबिस धारा तीन सो नवासी भादावी के अंतरगत अग्याद चोर के विरुत प्रात्मी की दर्श की गई पुलिस अदिक्षक रामगड की द्वारा कांड के उद्धेदन घटना में शामिल अभ्युक्तों की गरफतारी एवं चोरी किये गए समानों की रामदगी हेत्तू अनुमंदल पुलिस पदादिकारी रामगड परमिश्वर प्रशाद की नित्वत में SIT का गठन किया गया पुलिस अदिक्षर की दिसानिदेश में उक्ते टीम के द्वारा त्वरित कारवाई करते हुए कांड के उद्धेदन हेतू तमाम तक्नीकी एवं घटनास्तल के आसपास लगी CCTV कैमरा का अवलोकन किया गया अवलोकन उप्रांत प्राप्त साक्ष के अधार पर दो संदिग व्यक्ति को पकड़ा गया पकड़ाय गए दोनों संदिग व्यक्ति से तक्नीकी शाक्षों के आधार पर पूछताच की गई तो दोनों ने अपना प्राध सुिकार किया एवं दोनों के निसान देही पर प्रटा में चोरी किये गए समानों के खरीदार पवन कुमार, उम्र लगभग 33 वर्स, पीता धनीश्वर प्रशाद, चितरपूर, सोनार मुहला, ठाना जरजरप्पा, जीला रामगड को भी चोरी के समानों के साथ गिरफतार किया गया है। इस कांड में फरार चल रहे दो अव्यूक्त के विरुद लगातार गिरफतारी है तो छापे मारी अभियान जारी है। पुलिस ने खुर्शिद आलम उर्फ बाबूर, उम्र लगभग 20 वर्स, पिता सहजादा आलम, मायल थाना रजरप्पा, जीला रामगड, पवन कुमार, उम्र लगभग 33 वर्स, पिता धनेश्वर प्रसाद, चितरपूर, सोनार मुहला, ठाना रजरप्पा, जीला किया गया है। 83 भानुप्रताप रजक का नाम शामिल है। रामगर से मुहमद आयोग की रिपोर्ट पुजा का सामान इत्यादी कुछ लोगों का और मुबाइल इसका भी चोरी कर लिया गया है। इसको लेकर के दो कांड लिदर्च किये गये थे। और इसके बाद एक टीम बनाया गया। वहां के पता देगारिटी में चाथच की और जो कुछ टेकनिकल इंपुट के आधार पर जो है इसमें कारवाई की गई जिसमें तो संदिक लोगों से पुष्टाज की गई और उनके पास से फिर जब ये पुष्टाज के क्रम में ये पता चला और जिसके बात जो सामान इ दोरी के सामान गए थे और जो चोरी के बरतन और कई सारी मुत्तिया यह सभी चीजों की बढ़ति और अदिकांस चीजों की बढ़ति की कर ली गई है और इसमें दो वैक्ति की गरभतारी की गई है जो कुर्सी दालम जो की मायल के रहने वाले हैं और पवन कुमार ये भी जो है वो चीतरपूर का रहने वाला है इसके साथ में एक जो है नाबालिक भी जो है और जुड़ा हुआ था और उसको भी जो है पाल सुधार ग्रेवेजा जा रहा है और इसमें ऐसी जो भी इस तरह की चोरियां भी पुरे जिले में हुई है उन सभी की सूचियां भी हम लोग बनाये हैं और सभी जगह टीम गठित करके स्टीपी और संबंदित इंस्पेक्टर को देश दिया गया है कि इन सभी वैसी सारी चूरियां जिनकी पिदर उद्वेदर नहीं हुआ है पिछले कई महिमों का थी उन सभी पे जो है वो ठोस और कड़ी कारवेगी है थे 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 थे